परिचय चात्रो अब हम उस वस्तू के बारे में जानेंगे जिसके द्वारा पदार्थ की उत्पत्ती हुई है क्या तुम में से कोई मुझे उस वस्तू विशेश का नाम बता सकता है? हाँ, राहुल तुम सेर, परमानू बिलकुल सही परमानू वो सबसे छोटी वस्तू है जिससे पदार्थ बना है तो आओ, इस पार्ट में हम परमानू के बारे में विस्तार से चर्चा करते हैं उद्देश्य इस पार्ट के अंत में आप निम्न करने में सक्षम हो जाएंगे परमानू के विभिन माडलों का वर्लन करना टॉमसन के परमानू माडल को स्मरन करना रदर फोर्ट के परमानू माडल वा उसकी कमियों की चर्चा करना बोर के परमानू माडल की व्याख्या करना इलेक्ट्रानों के विभिन कक्षों में प्राकिर्णन को स्मरण करना पर्मानू संखिया, द्रवेमान संखिया, समस्थानिक एवं संभारिक में अंतर करना पर्मानू शब्द पर्मानू युनानी शब्द एटम से बना है जिसका आर्थ होता है आविभाच्चे युनानियों ने यह निशकर्ष निकाला था कि पदार्थ को देखे ना जा सकने वाले अधिसुक्ष्म कड़ों में तोड़ा जा सकता है इन कड़ों को वे परमाणू कहते थे परमाणू तीन प्रकार के कड़ों का संयूजन होते हैं प्रोटोन निट्रोन एवं इलेक्ट्रोन अधिकांश परमाणू द्रविमान के लिए प्रोटोन तथा निट्रोन उत्तरदाई होते हैं प्रोटोन तथा निट्रोन दोनों ही नाभिक में त्वारित होते हैं प्रोटॉनों का आवेश धनात्मक होता है, निट्रॉनों का कोई आवेश नहीं होता, वे उदासीन होते हैं, इलेक्टॉन नाभिक के इर्द गिर्द के कक्षों में त्वरित होते हैं, उनका आवेश रनात्मक होता है, परमाणू संख्या का निर्धारन प्रोटॉनों की इन से एक तत्व बंदा है, जिसे समस्थानिक कहते हैं. समस्थानिक के रासाइनिक गुण वही होते हैं, यद्यपी कुछ समस्थानिकों के भौतिक गुण भिन्न हो सकते हैं. कुछ समस्थानिक रेडियो धर्मी होते हैं, अर्थात वे अधिक स्थिरूप, संभवता, एक अन्य तत्व अर्ध जीवन में ख्षरित होते समय उर्जा विक्रित करते हैं, किसी तत्व के परमाणूं को स्थिरूप में ख्षरित होने में समय लगता है. एक अन्य उधारण है, एक परमाणू संख्या वाले हाइड्रोजन में एक, दो या तीन न्यूट्रॉण हो सकते हैं. टॉमसन का परमाणू मॉडल जे जे टॉमसन ने प्रस्तावित किया, कि परमाणू धनावेशित पदार्थ का एक ठोस गोला है, और रणावेशित कर्ण, इलेक्ट्रॉण उसमें तर्बूस के बीजों की भाती धसे हुए होते हैं. तर्बूस के खाने योगे लाल भाग की तुलना परमाणू के धनावेशित से की गई. टॉमसन ने प्रस्तावित किया, कि परमाणू धनावेश वाले गोले के रूप में होता है, इलेक्ट्रॉण उस गोले में धसे रहते हैं. मोटे तौर पर परमाणू विद्धिये रूप से उदासीन होता है, क्योंकि परिमाणू में धनात्मक एवं रनात्मक आवेश समान होते हैं. हालाकि टॉम्सन की ये व्याख्या कि परमाणों विद्योतिय रूप से उदास्थीन होता है अन्ने वग्यानिकों द्वारा गलत सिध्ध कर दी गई रदर फोर्ड का प्राकिर्लन प्रयोग आन्नेस्ट रदर फोर्ड ने एक प्रयोग किया जिसमें ब्लेटिनम एवं सोने जैसी धात्वों की पतली पन्नी के माध्यम से आवेशित कणों की बहचार की गई प्रयोग में लाए गए आवेशित कण ए यानी अलफा थे और उनका द्रवेमान हाइड्रोजन के परमाणों की तुलना में चार गुना तथा धनावेश इलेक्ट्रोन पर आवेश के परिमाण का दो गुना था धातू की पतली पन्नी में परमाणों की कुछी पर्तों के होनी की अपेक्षा की गई थी पन्नी पर विक्षेपित आवेशित कणों की गती पर रणावेश वा धनावेश के विभाजन के विभिन प्रकारों तथा परमाणों के द्रवेमान का प्रभाव पढ़ने की भी पेक्षाखी गई थी। टॉम्सन के पर्माणों मॉडल के आधार पर ये पाया गया कि धातों की पन्नी से गुजरते हुए आवेशितकन एक छोटे कोण पर मुड़ जाते थे। पर्माणों की भीतर का अधिकांश भाग खोकला या रिक्थ होता है जो की आवो पर्माणों कड़ों को हटे बिना सीधे जाने देता है। पर्माणों के आयतन की तुलना में नाभिक द्वारा घेरा गया आयतन बहुत ही कम होता है क्यूंकि बहुत ही कम पर्माणों कण अपिक्षा क्रित बढ़े कोण पर प्रतिरुद्ध होते हैं। अपने प्रयोगों के आधार पर रदर फोर्ड ने परमाणू का नाभिक की ये मौडल प्रस्तुत किया. उनके मौडल के अनुसार परमाणू एक धनावेशित केंडरक नाभिक पर आधारित होता है. नाभिक से एक निश्चित दूरी पर इलेक्ट्रोन उसी प्रकार परिक्रिमा करते हैं, जैसे उपग्रह सूरे की परिक्रिमा करते हैं. इसलिए इस मौडल को परमाणू का उपग्रह ये मौडल भी कहा जाता है. कक्षो में उलेक्ट Maternity की संख्या नाभिक में उपस्तित धनावेशों यानि प्रोत्रोनों की संख्या के बराबर होती है इसलिए पर्माणूं विद्धूतिये रूप से उदासीन होता है पर्माणूं के आयतन की तुल्ना में नाभिक का आयतन नगरने होता है उधारनार्थ, यदि हम परमाणू की परिद्धी को एक किलोमीटर माने, तो नाभिक का आकार परमाणू के कूर केंद्रक में उपस्तित क्रिक्ट गेंद के बराबर होगा. इस प्रकार परमाणू में अधिकांश स्थान रिक्त होता है. रदर फोड के नाभिकी ये परमाणू मौडल की कविया रदर फोड के मौडल में ये कमी है कि चुकि नाभिक वा इलेक्टरौन विद्ध स्थेतिक आकरशन बल के दोरा साथ साथ रहते हैं इससे नाभिक वा इलेक्टरौनों का आपस में टकराव हो सकता है परमाणू में यह नहीं होता। इसके लिए रदरफोर्ड ने यह व्यक्या दी कि नाभिक के चारों और इलेक्टरौन सरपिल पत में चक्रित होते हैं। यह भी संतोष जनक नहीं है क्योंकि सरपिल पत में गती करने से इलेक्ट्राणों की उर्चा समाब्द हो जाती है और आखिरकार वे नाभिक में गिर जाते हैं, किन्तु परमाणू स्थिर होते हैं। बोर का परमाणू मौडल नील्स बोर 1913 ने रदर फोर्ड के मौडल की कम्यों को दूर करते हुए परमाणू सनचना का एक परिश्कृत मौडल प्रस्तावित किया जो की आधूनिक परमाणू सिध्धान्द की ओर पहला कदम है। इस सिध्धान्द की आवधारणाएं निम्नलिखित हैं। इक निश्चित कक्षा में रहता है, अता उसकी उर्जा लंबे समय तक बनी रहती है। भिन्न भिन कक्षों के इलेक्ट्रोनों की उर्जा भिन्न भिन्न होती है। जब इलेक्ट्रोन निम्न उर्जास्तर से उच्च उर्जास्तर में जाते हैं, तो कुछ उर्जा उच्च उर्जास्तर में जाते हैं, तो कुछ उर्जा उच्च उर्जास्तर में जाते हैं, तो कुछ उर्जास्तर उच्च उर्जास्तर में जाते हैं, तो कुछ उर्जास्तर जहां H प्लैक का इस्थरांख है तथा V अव्शोशित या उत्सर्जित विक्रण की बारंबारता है। इलेक्ट्रोनों का विभिन कक्षों में वित्रण बोर तथा बरी ने इलेक्ट्रोनों के परमाणों की विभिन कक्षाओं में वित्रण के बारे में बताया। किसी कक्ष में उपस्थित इलेक्ट्रोनों की संखिया एक सूत्र दो एन दो द्वारा निकाली जाती है इसमें एनकार्थ कक्ष की संखिया है वाहितम कक्ष में रखे जा सकने वाले इलेक्ट्रोनों की अधिकतम संखिया आठ है तथा उपान्तिम कक्ष में 18 से अधिक इलेक्ट्रोन नहीं आ सकते संयोजक्ता किसी तत्व की संयोजन क्षमता को संयोजक्ता कहते हैं अर्थात किसी परमाणूं के अन्य तत्वों के परमाणूं के साथ एक निश्चित संखिया में रासायनिक एकी करण की क्षमता तत्वों के परमाणूं की संयोजन क्षमता जैसे की व्याक्या की गई है वाहितम कक्ष के अश्टक को पूर्ण रूप से भरने का प्रयास है। बोरान की संयोजक्ता तीन और कार्बन की संयोजक्ता चार होती है। क्यूंकि वाहितम कक्ष में क्रमशा तीन वा चार इलेक्ट्रॉन होते हैं। चुंकि वाहतम कक्ष में फ्लोरीन के साथ इलेक्ट्रॉन होते हैं, अताह अश्टक बनाने के लिए एक इलेक्ट्रॉन को घटा दिया जाता है, अताह फ्लोरीन की संयोजक्ता एक है. परमानू संख्या किसी तत्व की परमानू संख्या परमानू के नाभिक में उपस्थित परोटानू की संख्या होती है, चुंकि परमानू विद्ध उदासीन होता है, परोटानू वा इलेक्ट्रॉन की संख्या समान होती है, इस प्रकार परमानू में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या भी परमाणू संख्या कहलाती है। द्रवेमान संख्या प्रोटानों वा इलेक्ट्रानों की संख्या की योग को किसी तत्व की द्रवेमान संख्या कहते हैं। माना किसी तत्व की परमाणू संख्या Z तथा द्रवेमान संख्या A है तो पर्माडू में प्रोटानों की संखिया बराबर Z होगी पर्माडू में इलेक्ट्रानों की संखिया बराबर Z होगी पर्माडू में न्योट्रानों की संखिया बराबर A रिन Z होगी हाइडोजन वा आक्सीजन के पर्माडूं की संदचना हाइडोजन पर्माडू प्रोटॉनों की संखिया P बराबर Z बराबर 1, इलेक्टॉनों की संखिया E बराबर Z बराबर 1, न्यूटॉनों की संखिया N बराबर A रिन Z बराबर 1 रिन 1 बराबर 0. अता हाइडोजन के नाभिक में केवल एक प्रोटॉन होता है, प्रथमकक्ष में एक इलेक्टॉन होता है आक्सीजन परमानू परमानू संख्या Z बराबर 8, द्रव्यमान संख्या A बराबर 16, प्रोटॉनों की संख्या P बराबर 8, एलेक्ट्रोनों की संख्या E बराबर 8, न्यूट्रोनों की संख्या N बराबर A रिण Z बराबर 16 रिण 8 बराबर 8 समस्थानिक डाल्टन ने अपने सिध्धान्त में कहा था कि एकी ही तत्व के पर्मानूं आकार, अमाप तथा सनचना के द्रिष्टिकोंड से समरूप होते हैं रग्यानिकों ने डाल्टन के इस विश्लेशन में विश्वास व्यक्त किया, लेकिन बात में इसे अमान ने कर दिया गया समान हो सकती है, अर्थात समान पर्मानू संख्या किन्तु नेट्रोनों के मामले में उनमें भिन्नता हो सकती है, अर्थात उनकी पर्मानू संख्या अथवा द्रवेमान संख्या भिन्न हो सकती है, किसी तत्व के ऐसे पर्मानू समस्थानी कहलाते हैं एक ही तत्व के पर्माणूं की पर्माणू संख्या यानि Z समान होती है, किन्तु द्रवेमान संख्या अथवा आंशिक पर्माणू द्रवेमान यानि A भिन्न होता है. दूसरे शब्दों में, निूट्रोनों की संख्या के मामले में समस्थानिक परस पर भिन्न होते हैं लगभग सभी तत्वों में समस्थानिक होते हैं हाइडोजन के समस्थानिक हाइडोजन के समस्थानिक तीन होते हैं प्रोटियम यानि H, डियूटीरियम यानि D, ट्राइटियम यानि T. संभारिक अलग-अलग तत्वों के परमाणों में जब परमाणू संखिया भिन, किंदू, द्रविमान संखिया समान हो तो उन परमाणूं को संभारिक कहते हैं. उधारनार्थ, केल्शियम वा और्गन में भिन इलेक्ट्रों संखिया तत्था भिन परमाणूं संखिया होती है, किंदू, उनकी द्रविमान संखिया समान अर्थाद 40 होती है, इसलिए उन्हें संभारिक कहते हैं. मूलियांकन सही विकल्प चुन कर रिक्तिस्थानों की पूर्थी कीजिये. क्या आप जानते हैं? 1911 में आनेस्ट रदरफोर्ड ने खोज की कि परमाणूं का अधिकांश द्रविमान नाभिक में स्थित होता है, जिसमें प्रोटौन तथा निट्रोन भी होते हैं. इलेक्ट्रौनों की तुल्ना में प्रोटौनों का द्रविमान 1836 गुना होता है, उनके विप्रीत आवेश परिमाण में ठीक बराबर होते हैं. इलेक्ट्रौन नाभिक के चारों और छोटा कक्ष नहीं बना सकता, क्योंकि हीसन बर्ग के अनिश्चित्ता सिध्धान्द के अनुसार इलेक्ट्रौन की तरंग जैसी प्रकृती उसे छोटे क्षित्र में सीमित होने से रूखती है. सारांश आईए हमने जो कुछ सीखा है उसे संक्षेप में दोहराएं. जेजे टॉम्सन ने प्रस्तावित किया कि परमाणू धनावेशित पदार्थ का एक्ठोस कोला है और रणावेशित कर्ण, इलेक्ट्रोन उसमें तर्बूस के बीजों की भाती धसे हुए होते हैं. रदाव फोर्ड के अलफा कड़ों के प्राकीरन प्रयोग ने परमाणू केंद्रक की खोच का मार्ग प्रश्चस्त किया. रदाफोर्ड ने प्रस्तावित किया कि जिस प्रकार उपग्रह सूरी की कक्षा में घुमते हैं, उसी प्रकार इलेक्ट्रोन केंद्रक के चारों ओर घुमते हैं, इसलिए इस मॉडल को परमानू का उपग्रहिये मॉडल भी कहते हैं बोर्ड ने प्रस्तावित किया कि इलेक्ट्रोन विभिन कक्षाओं में विभिन उजैस्तरों पर वित्रित होते हैं किसी तत्व की परमानू संख्या परमानू के नाभिक में विद्यमान प्रोटौनों की संख्या होती है समान परमानू संख्या यानि Z किन्तु भिन द्रवेमान संख्या यानि A आंशिक परमानू द्रवेमान वाले एकी ही तत्व यानि कुछ तत्वों के परमानू को समस्थानी कहते हैं भिन पर्मानों संख्या किन्तु समान द्रविमान संख्या वाले विभिन तत्वों के पर्मानों को संभारिक कहते हैं